Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप पेटीएम यूज़ करते हैं, पेटीएम एप्लीकेशन को चलाते हैं और आप अगर किसी शॉप पे जाते हैं या फिर कोई शॉपिंग करते हैं, वहाँ पे आप पेटीएम वैलेट से अपनी पेमेंट करते हैं और आपको पेटीएम वैलेट की बार बार ज़रूरत पड़ती है क्योंकि आप उसी से अपनी सारी पेमेंट्स को करते हैं, तो फ्रेंड्स आपको बार बार उसमें पैसे ऐड करने पड़ते होंगे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी होती है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप उसमें ऑटोमेटिक ऐड पेमेंट मनी का ऑप्शन कैसे ऑन कर सकते हैं। मतलब आपको बार बार ऐड करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप एक अमाउंट, मिनिमम अमाउंट फिक्स कर देंगे उसमें, जैसे आप 100-200 रुपये फिक्स कर देंगे, उससे कम जैसे ही होगा तो वो ऑटोमेटिक आप जितनी उसमें अमाउंट डालेंगे वो उसमें ऐड हो जाएगा। वो मैं आपको सारा अभी प्रोसेस अपने मोबाइल फ़ोन से करके दिखाऊंगा, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपने पेटीएम के एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो मैं सबसे पहले पेटीएम पे क्लिक करके उसे ओपन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारी होम स्क्रीन खुल जाती है पेटीएम की। अब इसमें ऑटोमेटिक पैसों को ऐड करने के लिए आपको किस तरीके से कहाँ पे जाना है वो मैं आपको अब सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे लेफ़्ट साइड में अपनी जो आइकन दिखाई देगा प्रोफाइल का, जो अपना यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको पेटीएम की जो प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देगी, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है इस तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट सेटिंग के अंदर आपको UPI linked bank accounts, cards, wallet, automatic payments and subscriptions and other accounts, यहाँ पे सारी चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ पे पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आपके सामने अब काफ़ी सारी यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पे UPI link bank account, Paytm wallet, saved cards. यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोर्थ नंबर पे ऑटोमेटिक पेमेंट्स एंड सब्सक्रिप्शंस का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और हमें ऑटोमेटिक ऐड मनी वाला ऑप्शन उसे एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पे आप सेकंड नंबर पे देख सकते हैं ऐड मनी, पहला रिचार्ज और बिल पेमेंट्स का है, दूसरा ऐड मनी का है। तो हमें इस ऐड मनी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो अब यहाँ पे इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है और ये हमसे पूछ रहा है कि सेटअप ऑटोमेटिक ऐड मनी, मतलब आप अपने पैसे यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड कर सकते हैं, ठीक है। Automatically add money to your Paytm wallet when your balance goes low, when wallet balance goes. जब यहाँ ये हमसे पूछ रहा है कि मिनिमम कितना बैलेंस रखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे दो सौ रुपये रख लेता हूँ।
कि जैसे ही मेरा बैलेंस दो सौ रुपये से कम होगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक मैं उसमें कितने ऐड करना चाहता हूँ, 500 कर देता हूँ मैं, डन। ठीक है, तो जैसे मेरा बैलेंस 200 से नीचे जाएगा तो उसमें ऑटोमेटिक 500 रुपीज़ मेरे ऐड हो जाएंगे पेटीएम वैलेट के अंदर। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पे लिखा है add money to wallet, select an option to set up to be paid now. एक रुपये आपके अकाउंट से ये काट लेगा जो अकाउंट पेटीएम से ऐड है, ठीक है, सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है, वो ये काटता है वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है, तो उससे आपको टेंशन नहीं लेनी कोई। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपल इस पे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं amount to be paid one, recurring bill amount five hundred मैंने इसमें ऐड किया है, ठीक है। नीचे बैंक की डिटेल्स आ गई। उसके बाद हमें सिंपल पे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, पे वन रुपी वाला। और अब आपको अपनी यूपीआई पिन डाल के यहाँ पे पेमेंट कर देनी है। तो मैं जल्दी से यूपीआई पिन डाल के पेमेंट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे नोटिफिकेशन मिल गया है कि मुझे automatic add money is active, five hundred rupees मेरे ऑटोमेटिक इसमें ऐड हो गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जब भी मेरा बैलेंस जो है मिनिमम वैलेट वो दो सौ रुपये से कम होगा तो मेरा जो इसमें पाँच सौ रुपये ऑटोमेटिक ऐड हो जाएंगे। तो अब मेरा ये ऑटोमेटिक ऐड मनी एक्टिव हो गया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी अपने पेटीएम के अंदर ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को एक्टिवेट कर सकते हैं। उसमें ऑटोमेटिक ऐड होते रहेंगे अब मनी जब भी बैलेंस दो सौ रुपये से नीचे जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने पेटीएम में ऑटोमेटिक ऐड मनी वाले ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं, जिससे आपको बार बार उसमें पैसे ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने वैलेट में, वो ऑटोमेटिक उसमें ऐड हो जाएंगे। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.